नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट के बारे में बाय Saudi Arabia. हाल ही में Saudi Arabia ने यह कहा है, एक्चुअली Saudi Arabia की जो मेन सरकारी कंपनी है वहाँ पर सऊदी अरामको, उनके सीईओ ने यह कहा है कि आने वाले 50 साल के लिए हमारी मेन प्रायोरिटी है इन दी एनर्जी सेक्टर कि चाइना को हम कैसे सप्लाई कर सकते हैं पावर। ना ये स्टेटमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे हमको एक बार को ये भी दिखता है कि चाइना की जो विदेश नीति है ईरान और Saudi Arabia को लेकर ये कितनी परफेक्टली बैलेंस्ड है और चाइना किस तरीके से दोनों कंट्रीज के साथ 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 रिलेशंस इंप्रूव करते हुए अपना influence West Asia, West Asia by the way इस रीजन को हम कहते हैं, यह है वेस्ट एशिया, यहाँ पे अपना इन्फ्लुएंस इंप्रूव कर रहा है। नाउ ईरान की अगर हम बात करें तो आपको पता होगा कि हाल ही में चाइना ने अनाउंस किया है Iran China 25 year cooperation programme. इसके बारे में कई डॉक्यूमेंट्स हैं, कई आर्टिकल्स हैं, आप पढ़ सकते हैं online. For example Washington Institute का ये एक बहुत अच्छा आर्टिकल है, 25 year agreement between Iran and China, जिसके अंडर आने वाले 25 साल में चाइना निवेश करेगा 400 बिलियन डॉलर्स का ईरान की इकोनॉमी में। 400 billion dollars by the way Pakistan की नॉमिनल जीडीपी की वैल्यू है। तो 25 साल के लिए आप कह सकते हैं आने वाले 25 साल के लिए ईरान के लिए सबसे इंपॉर्टेंट देश है चाइना। अब Saudi Arabia की जो मेन सरकारी कंपनी है जहां से मेन इनका रेवेन्यू आता है सऊदी अरामको, इनके जो सीईओ हैं अमीर नसीर, इन्होंने भी ये कह दिया कि आने वाले 50 साल के लिए, 25 से भी डबल, 50 साल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट देश हमारे लिए रहेगा चाइना, क्योंकि यहीं से आएगा मेन रेवेन्यू। और ये स्टेटमेंट इन्होंने दी है चाइना डेवलपमेंट फोरम में। आज के समय ऑनलाइन वर्चुअली सिंस पेंडेमिक अभी भी चल रहा है, एक फोरम ऑर्गेनाइज कर रहा है चाइना, चाइना डेवलपमेंट फोरम, जिसमें दुनिया भर के इंपॉर्टेंट सीईओज आए हैं, यहाँ पे भाषण दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे अमीर नसीर, उसके अलावा Elon Musk, Tim Cook. Elon Musk by the way यहाँ पर सफाई दे रहे थे कि देखिए टेस्ला की गाड़ी किसी पर स्पाइंग करती नहीं है और जो आरोप लग रहे हैं आज के समय टेस्ला पे गलत है, टेस्ला कंपनी बंद हो जाएगी चाइना के बिना। तो ये इनकी अलग कहानी है। खैर यहाँ पे हम फोकस करें अगर सऊदी अरामको के सीईओ पर, तो इनकी स्टेटमेंट सिर्फ चाइना के लिए नहीं है, ये एक्चुअली एक मैसेज है यूएस और इंडिया दोनों को कि ओवरऑल जियोपॉलिटिक्स में अब जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है इन द फ्यूचर चेंज हो सकती है, ऑलरेडी चेंज होनी शुरू हो चुकी है और हम अब चाइना को प्रायोरिटाइज करेंगे as our main foreign partner. क्योंकि घूम फिर के देखो आप कह सकते हैं नहीं Saudi Arabia को यूएस डिफेंस देता है, वेपन्स देता है। पहली बात तो वो सब होता था जब डोनाल्ड ट्रंप पावर में थे। जब से जो बाइडन पावर में आए हैं हमने ये देखा है कि उन्होंने Saudi Arabia की सपोर्ट काफी हद तक कम कर दी है। जो यमन में गृह युद्ध चल रहा है वहां पर यूएसए ने अपनी सपोर्ट वापस ले ली है। उसके अलावा जो बिलियंस की डिफेंस डील हुई थी विद Saudi Arabia, ये कर दिया जो बाइडन ने कैंसिल। और जो बाइडन ने तो हाल ही में सैंक्शंस भी इंपोज कर दिए हैं on Saudi Arabia Jamal Khashoggi incident को लेकर। तो रीसेंट डेवलपमेंट्स को आप अगर देखो तो Saudi Arabia के लिए यूएस उतना इंपॉर्टेंट देश नहीं रहा जितना 3-4 महीने पहले था। जी हाँ, एक इलेक्शन ने ही इतना बड़ा चेंज ला दिया है यूएस की पॉलिसी में टुवर्ड Saudi Arabia, और इसलिए अब Saudi Arabia भी देख रहा है चाइना की तरफ as an important security partner. इसका रीजन मैं आपको अभी बताऊंगा, मगर पहले तो ये जान लो कि Saudi Arabia आज के समय दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर है और ये चाइना का भी टॉप सप्लायर है। वेराज आप अगर देखो तो Saudi Arabia के जो एक्सपोर्ट्स है, ऑयल एक्सपोर्ट्स इंडिया को, ये बहुत हद तक कम हो चुके हैं। इंडिया के कहने पर भी सिंस Saudi Arabia ने ऑयल के दाम कम नहीं किए, ऑयल की जो प्रोडक्शन है ये नहीं बढ़ाई, उसके रिस्पॉन्स में इंडिया अब Saudi Arabia से ऑयल कम परचेज कर रहा है और हमारा अब ज़रा फोकस है यूएसए पर। हम यूएसए सीधा ऑयल कर रहे हैं इंपोर्ट। इस टॉपिक पर बाय द वे एक अलग से वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं। तो in very simple words USA ने आप कह सकते हैं वो कला माहिर कर ली है कि किस तरीके से एक देश पर प्रेशर डालकर सैंक्शंस इंपोज कर करके उसको कैसे हम धकेल सकते हैं चाइना की तरफ। यूएस ऑलरेडी सक्सेसफुली रशिया को धकेल चुका है चाइना की तरफ, रशिया पे सैंक्शंस लगाकर, रशिया को आइसोलेट करके, और घूम फिर के इस सब में सबसे बड़ा बेनिफिट हुआ है चाइना को ही। चाइना ही आज के समय एंजॉय कर रहा है cheap Russian oil, cheap Russian natural gas, उनके वेपन्स वो आराम से परचेज कर रहे हैं। और अब सेम यहाँ पर यूएस कर रहा है Saudi Arabia के साथ। और ये मैं नहीं कह रहा, मिडिल ईस्ट में बहुत सारे जो इनके न्यूज़पेपर्स हैं ये पब्लिश कर रहे हैं कि जो यूएस के सैंक्शंस हैं क्या ये चाइना और Saudi Arabia को पास ले आएंगे? और इसका आंसर है बिल्कुल हाँ, ले आएंगे। ऑलरेडी दोनों कंट्रीज के रिलेशंस काफ़ी स्ट्रांग थे, अब और ज़्यादा इनको स्ट्रांग किया जा रहा है यूएस सैंक्शंस द्वारा। तो मैं सिंपली ये कहूँगा, जो बाइडन की जो विदेश नीति है रशिया, चाइना और Saudi Arabia को लेकर, ये बहुत ज़्यादा शॉर्ट टर्म एक विजन के साथ आगे बढ़ रही है और लॉन्ग टर्म में इससे यूएस, ना सिर्फ यूएस, इंडिया को भी होगा काफ़ी नुकसान। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं ना, ये मुझे लगता नहीं है कि लॉन्ग टर्म में Saudi Arabia ज़्यादा प्रो चाइना हो जाएगा, क्योंकि Saudi Arabia के बहुत ही डीप इंटरेस्ट हैं यूएस के साथ। पेट्रो डॉलर, Saudi Arabia खुद डॉलर को सपोर्ट करता है एज ए ग्लोबल करेंसी। देखो एक टाइम पे आके जब ऑयल की जो डिमांड है, Saudi Arabia को पता है कि आने वाले एक दो दशक में काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। उसके अलावा यूएस खुद आज के समय एक कंपटीशन है to Saudi Arabia. US oil आज के समय बेच रहा है दुनिया भर में। तो जिस टाइप की पार्टनरशिप यूएस और Saudi Arabia एंजॉय करते रहे कुछ साल पहले, आज के समय वो पार्टनरशिप है नहीं। और आप शायद जान के हैरान होंगे कि 2019 में चाइना और Saudi Arabia ने साइन किए थे 28 बिलियन डॉलर्स के एग्रीमेंट्स। और उसके बाद हमने ये भी देखा है कि बहुत सी चाइनीज कंपनीज आज के समय बिलियंस का निवेश कर रही हैं इन Saudi Arabia. और ओवरऑल चाइना और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की जो इन्वॉल्वमेंट है, जो पार्टनरशिप है, ये भी लगातार बढ़ रही है। अब यहाँ पे आप पूछेंगे ठीक है साइन कर लिए एग्रीमेंट्स, मगर इसमें हो क्या रहा है, Saudi Arabia को क्या मिल रहा है चाइना से, चाइना क्या गेन कर रहा है फ्रॉम Saudi Arabia. सबसे पहली बात आपको यहाँ पर यह समझना होगा, Saudi Arabia even though USA का एक काफ़ी क्लोज डिफेंस एलाई था, उनका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्टनर था, मगर फिर भी Saudi Arabia ने चाइना का belt and road initiative join कर लिया था। मैं आपको एक अभी मैप दिखाता हूँ, उस मैप को देख के भी शायद आपको शौक लगे। ये यहाँ पर जो नीली कंट्रीज दिख रही है आपको, ये वो सब देश है जिन्होंने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का जो डॉक्यूमेंट है ये साइन कर लिया है। अगर आप देखो south asia में तो सिर्फ दो शेर आपको मिलेंगे जिन्होंने चाइना की डोमिनेंस को एक्सेप्ट नहीं किया, एक भारत और दूसरा भूटान। बाकी आसपास देखो, चाहे बांग्लादेश हो, श्रीलंका हो, pakistan, अफगानिस्तान, म्यांमार, उसके अलावा कई सेंट्रल एशियाई देश, ऊपर रशिया, यहाँ पे कई आसियान देश, ऑलमोस्ट सबने ही एक्सेप्ट कर लिया है चाइना का belt and road initiative. Of course जो चार क्वाड देश हैं, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया, इनमें से किसी ने भी साइन नहीं किया चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। अब गल्फ में आप अगर देखो, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में, तो सारे कंट्रीज ने साइन कर रखा है यहाँ पर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। तो Saudi Arabia एक्चुअली काफ़ी हद तक रेडी है पार्टनर करने के लिए विद चाइना। लॉन्ग टर्म में आप अगर देखो तो चाइना की बिलियंस की इन्वेस्टमेंट होगी इन Saudi Arabia, और इनका प्लान ये है कि Saudi Arabia में बहुत सारे पोर्ट्स डेवलप करके कुछ यहाँ पे बेसिस बनाकर इनको एक्सेस मिले नॉर्दर्न अफ्रीका का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर यह आएगा कि ठीक है, एग्रीमेंट साइन कर लिए, ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का भी पार्ट है, मगर ग्राउंड लेवल पे क्या हो रहा है? देखो, Saudi Arabia की जो राजधानी है रियाद, वहां पर चाइना आज के समय बिल्ड कर रहा है पाँच हज़ार घर फॉर their population. ये कॉन्ट्रैक्ट था 667 मिलियन डॉलर्स का जो दिया गया चाइनीज कंपनीज को। उसके अलावा दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल फायर्ड पावर स्टेशन ये भी चाइना बना रहा है इन यानबू, ये एक शहर है इन वेस्टर्न Saudi Arabia. और रेफरेंस के लिए यहाँ पे आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल भी है, China Saudi Arabia sign 667 million Riyadh housing contract agreement. अब यहाँ पे आप फिर भी ये कह सकते हैं, यहाँ पे बेसिकली बात हो रही है घर बनाने पर, पावर प्लांट बनाने पर। ठीक है, उन्होंने belt and road initiative sign कर लिया, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि चाइना इनको डिफेंस में भी अब हेल्प करेगा। तो यहाँ पे भी आप गलत होंगे अगर आपका ये सवाल है और आप अगर ये सोचते हैं कि चाइना की यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट काफ़ी लिमिटेड है। Saudi Arabia का जो मिसाइल प्रोग्राम है उसमें कंप्लीट मैं कहूँगा डोमिनेंस है चाइना की। जी हाँ, इनका मिसाइल प्रोग्राम, कभी गूगल करना ये words, royal Saudi Arabia strategic missile force. जी हाँ, Saudi Arabia भी अपनी एक मिसाइल फोर्स डेवलप कर रहा है। अब देखो, इनके यहाँ कोई साइंटिस्ट तो है नहीं, ना कोई डीआरडीओ है ढंग का, कुछ you know science and tech में इन्होंने कुछ ज़्यादा कुछ किया है नहीं। जो भी इनको कुछ करना होता है यूएई को, Saudi Arabia को, ये पैसे फेंकते हैं जापान के साइंटिस्ट की तरफ या फिर अमेरिकन की तरफ और एक सैटेलाइट लॉन्च करवा देते हैं। साइंस में ओवरऑल कोई तरक्की हुई नहीं, तो इनकी खुद के कोई मिसाइल तो है नहीं। तो इन्होंने यहाँ पर क्या किया है कि चाइना को दिए billions and billions of dollars एक सीक्रेट डील के अंडर, और चाइना ने इसके बदले इनको दे दिए हैं दो बहुत ही इंपॉर्टेंट मिसाइल प्लेटफॉर्म्स। एक तो डी एफ थ्री, ये चाइनीज मिसाइल है, उसके अलावा डी एफ ट्वेंटी वन। और बिल्कुल Saudi Arabia के पास जो भी स्ट्रेटेजिक अटैक मिसाइल हैं इनकी मिसाइल फोर्स में, ये सिर्फ चाइनीज है, कोई अमेरिकन मिसाइल यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। और हाल ही में रिपोर्ट्स ये भी आई हैं कि Saudi Arabia आज के समय यूरेनियम को एनरिच करना भी सीख रहा है थ्रू चाइनीज हेल्प। और यहाँ पे आप देख पाओगे एक परफेक्ट इकोसिस्टम बन गया दोनों कंट्रीज के बीच में। Saudi Arabia ऑयल बेचता है चाइना को, ठीक है, इसके बदले में चाइना देता है billions of dollars to Saudi Arabia. Saudi Arabia फिर कहता है कि इनमें से कुछ अमाउंट हम आपको वापस भी कर देंगे, आप हमारे यहाँ पोर्ट बनाओ, हमारे यहाँ पावर प्लांट बनाओ, हमारे घर बनाओ, हमें मिसाइल्स बताओ कैसे लॉन्च करते हैं, कैसे बनाते हैं, यूरेनियम कैसे एनरिच करते हैं। तो इसलिए इन दोनों कंट्रीज़ की जो कॉपरेशन है बहुत तेज़ी से इंप्रूव कर रही है, ऑलरेडी इंप्रूव कर रही थी। जो बाइडन ने बस यहाँ पे जो एक्सेलरेटर का बटन है ये दबा दिया है और अब दोनों कंट्रीज के रिलेशन मैं कहूँगा तीन गुना चार गुना स्पीड से ज़रा स्ट्रांग होंगे in the next few years. Now इस सबको आप अगर देखो एक इंडियन पर्सपेक्टिव से तो हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए, हमारा यहाँ पे क्या व्यू पॉइंट होना चाहिए। देखिए बहुत ही सिंपल है, इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि चाइना का जो इन्फ्लुएंस है Saudi Arabia में बहुत ज़्यादा ना आ पाए। हमारे कुछ डिफरेंसेस हैं विद Saudi Arabia ऑयल के प्राइस को लेकर, वो हम रिजॉल्व कर सकते हैं in the near future. Trade को लेकर डिफरेंसेस होना, मतभेद होना काफ़ी आम बात है, मगर इंडिया को कहीं ना कहीं चाइना का जो इन्फ्लुएंस है Saudi Arabia में इसको काउंटर करना होगा। ये हम कर सकते हैं बहुत से तरीके से। पहली बात तो Saudi Arabia को हम ऑफर कर सकते हैं ब्रह्मोस मिसाइल, हमारे और बहुत सारे डिफेंस इक्विपमेंट्स। और दूसरी बात, हम यूज़ कर सकते हैं हमारे रिलेशंस को विद यूएसए, और यूएस को कह सकते हैं कि इतने सैंक्शंस, इतना प्रेशर आप मत डालिए with Saudi Arabia. Saudi Arabia इससे और ज़्यादा डिपेंडेंट ही हो जाएगा ऑन चाइना, और इससे ना सिर्फ आपको, हमको भी लॉस होगा इस पूरे रीजन में। तो ये है एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.